प्राकथन संत्ते गुरुदी कृपा नाल साइं विच समत्तव दी प्रावती ते जनम मरनतों खलासी होई दसी सी होने से शब्द विच दस्देहन के कीकूं संत्ते गुरुदी मद्द नाल जाम कालदा दोख दूर हुंदा है ते साहिब द्याल हुंदा है सिरी राग महला पंजवा कार पहला संत जना मिल पाईया कटे अड़ा जम काल हे पाईयो संत जनानों मिल के जाम जो मौत दा रूप है कट्या गया है सच्चा साहिब मान वुठ्था होआ खासम दयाल क्योंके गुरुदी मेहर नाल साड़ा खासम पाव स्वामी दयाल हो गया एतना के ओह सच्चा साहिब मान वेच ही आवसेया पूरा साथगुर पेटेया बिन सेया सब जन्जाल एस तरह के संतान दी मेहर नाल पूरा साथगुरु मिल पया जैस दी मेहर नाल साड़ा सारा जन्जाल ही दूर हो गया मेरे साथगुरा हो तुद विट हो कुरबान हे मेरे साथगुरु मैं तेरे तो कुरबान हां तेरे दर्शन का बलेहार ने तोस दित्ता अम्रित नाम रहाओ हां मैं ता तेरे दर्शन तो साथ के हां जैसने तोठ के मैनू अमर करने वाला नाम दे दिता है रहाओ जेन तू सेविया पावो कार सेई पुर्ख सुजान स्याने जा ग्यान वान ओपुर्ख हान जिनना ने तैनू हे करतार प्रेमनाल सेविया है तिना पिछे शुटिये जिन अंदर नामने दान हां उन पिछे शुटकारा मिलदा है जिनना अंदे अंदर नाम दा खजाना हुनदा है गुर जेवड दाता को नहीं जिन दिता आत्मदान साथ जानो गुरु जेड़ा दाता होर कोई नहीं जैसने आत्मदान ही दे दिता है आई से परवान है है जिन गुर मिलिया सुबाई कियुके गुरु नो मिल के सचिय वाहिगुरु नो मिल पईदा है सुबाईदा पाव सुबाव को मिल प्या भी अर्थ कर दे है सच्चे सेती रत देया धर गह बैसन जाई अते सच्चे नाल प्यार कीत दर्गाह विच बैठ़नो था मिल दी है करते हाथ वड़याईया पूरब लिखे आपाई पर एह सब वड़याईया करतार दे हाथ हान जैस दे पहले तों साधे पागाविच लिखे होन करके एह कोश पाईदा है साच करता साच करनहार साच साहिब साच टेक ओपर मेशर एस संसारदा करता रचन वेले सात सुरूप सी ओहो होन भी सात सुरूप है जो ऐस वेले भी करन हार पाव कीती नो काईम रखने वाला है ओही अग्ये नो ऐस दा सचा मालक है जो अपने प्रेमियां दा सचा आस्रा है सचो साच वखानी है सचो बुद्ध बबेक सानू चाहिदा है के उस सचो साचनों सिमर्दे रहिए अते उस सचे दाही ग्यान बहुत वेच काईम करिए सार बने रंतर रव रहे आ जापनानक जीव है एक ओहो एको सब दे अंदर बिना के से वेरल वेथ दे व्यापक हो रहा है पर ओहो व्यापकता समान सत्ता करके है कल्यान वास्ते ता नानक उसनों जाप जापके ही जीव रहा है व्याख्या अपने द्वारा समात देंदे हन पहला सांत जनानों मिले ओथों गुरू मिले आ गुरू ने परमेशर दा नाम दिता पाओ करके उसनों जपे आ नाम अंदर आत्म खजाना बन गया एस तो स्वामी प्रावत हो गया एहो ग्यान वस्था है सचे स्रूप सची दरगाह विच टिकाना मिल गया है पर मूल कारण करते दी मेहर है जैसने एह सारा कुछ पहलों ही पागाह विच पाद दिता सी इना सारे शब्दां विच जो तूनी चल रही है एहे है साच मोच दा उच्चा जीवन ते नाम सिर्मनरन वाली पगती साच मोच दी ग्यान वस्था विच ले जान दी है निरा दमागी को ओड़दा ओड़दा ग्यान कल्यान करी नहीं निरोकत पाईया दा पाव है हे पाई जमकाल दा पाव है जाम जो मौत सुरूप है जाम तोस दा पाव है त्रोठ के मेहरवान होके आत्मदान दा पाव है आत्मक जीवन दी दात जीदान बैसन जाई दा पाव है बैठने नू था मिली है निरामतर्दा पाव है अंत्रे तो बिना लगातार एक रास प्राकथन साथ गुरू दी महमा एस शाबद विच्च विस्थार नाल कीती है ते गुरू दी महमा नू अगाम किहा है सिरी राग महला पंजवा गुर परमेशर पूजी है मान तान लाए पियार गुरू नू परमेशर रूप जान के मानते तान दा प्यार लाके पूजगे साथ गुर दाता जी अका सब सै दे अदार क्योंके साथ गुरू जी दान दाता है इह अदार हो सब किसे नू दे देंदा है साथ गुर बचन कमावने सच्चा एहो विचार पर इह दात सफली ताहं दी है जे साथ गुरू दे बचन कमावने जान इह विचार निरोल सच्चा विचार है बिन सादू संगत रत्या माया मोह सब शार चंगी तरह सामज लओ के सादू दी संगत विच रचे बिना माया दा मोह जो है सो स्वा है अर्थात सादू दी संगत बिना सब स्वा है सब शार है मेरे साजन हर हर नाम समाल हे मेरे मितर हरी हर नाम नू संबाल पाव सिमर सादू संगत मन वसे पूर्ण हो वैकाल रहाओ इह नाम सादू दी संगत नाल मान दे अंदर वस्दा है ताद कमाई पूर्ण पाव सफल हुंदी है रहाओ गुरु समराथ है साब दातां देननू गुरु अपार हरी विच लीन होन करके पार रहत है उसदा दर्शन वड़े पागां करके हुंदा है गुर अगोचर निर्मला गुर जेवड अवर ना कोई गुरू पवित्र है सो गुरू मान बानी दी पहुंचतों परे है गुरू जेड़ा होर कोई नहीं गुर करता गुर करनहार गुर मुख सची सोए गुरू करता है करने वाला गुरू है उस गुरू द्वारा सची शोबा प्रावत हुंदी है गुर ते बाहर कुष नहीं गुर कीता लोडे सो होए अथवा उस गुरू दी शोबा सची है गुरू तों बाहर कुष नहीं गुरू जो कुष करना चाहे सो हो जान्दा है गुर तीर्थ गुर पारजात गुर मन सा पूर्ण हार गुरू ही मनो कामना तीर्थ है गुरू ही पारजात स्वरगांदा ब्रिश है गुरू ही मन दियां मुरादां पूर्ण करने वाला है गुर दाता हर नाम दे उदरे सब संसार गुरु दाता है जो हरीदा नाम देनदा है जैस नाल सारा संसार उदर जानदा है गुर समरत गुर नरंकार गुर उच्चा अगम पार गुरू समरत है, गुरू निराकार है, गुरू उच्चा है, अगाम है, अपार है, गुर की महमा अगम है, क्या कथे कथन हार गुरू दी महमा मान इंद्रियान दी पहुंचतों परे है, कथन हार की कोश जांकि ना कोश कह सकदा है जे तड़े फालमान बाच्चिये है, तड़े सतगुर पास जिनने फालमान विच लोड़ी दे हन, उतने ही सतगुरू दे पास हन पूर्ब लिखे पावने साच नाम दे रास, उह पूर्ब लिखे अनसार पाई दे हन पर गुरू वेच्चे है सत्या भी है, कि उह सच्चे नाम दे रास दे के सबनान दा अधकारी बना देन्दा है साथगुर सरनी आया, बहुड नहीं बेनास साथगुरु दी शरनी आया, फिर विनास नहीं हुंदा, जानम मर्ण नहीं रहिंदा हर नानक कदे न विसरा, एहो जीयो पेंड तेरा सास हे नानक मैं कदे हरी नू न विसरा, एह मेरा सरीर जैंदते स्वास सब कुछ तेरा है, हे हरी व्याख्या एस शाबद वेच गुरु दी महमां दसी है, जैस दे कई पहलू हन, नंबर एक एक पाख एस वेच उन्ना लाहियांदा है, जो गुरु तों प्रावत हुंदे हन, जो यों हन साथगुरु अपने बचना द्वारे सातों पदेश देंदा है, अंक एक गुरु हरी नामदा दाता है, अंक तैनते अंक चार ना निरा दाता है, सगु हरी नाम हिर्देविच गुरु संगत नाल ही वस्दा है गुरु जी दानदा दाता है, अंक एक गुरु मनसा पूर्ण हार भी है नंबर दो गुरुनु मिलके की करना चाहिए एह गल दसी है जैस तरह गुरुनु परमेशर तौल सम्झ के पूजना चाहिए आंक एक सतर पहली साथ गुरु दे आखे बचना दी कमाई करो आंक एक सतर तीजी हरी हर नाम दी संबाल करो रहाओ सतर पहली नमबर तेन गुरु दी महमा ऐस पाखवेच कई पाद वरते हन जो वाहिगुरु जी लई वरतीन दे हन जैस तरह अपार गोचर करता करनहार नरंकार अगम परमेशर कोश पाद ऐसे हन जो मखसूस वाहिगुरु ली नहीं पर गुरु लई भी टोक दे हन जैस तरह समराथ निर्मला तीरत पारजात मनसा पूर्णहार उच्चा होन प्रशन उपजदा है के गुर्बानी वेच गुरु सहब आपनू दास ते सेवक जान पागताख दे हन कई था आपनू नीच पापी याद पदानाल भी जाद कर दे हन फेर इह गुरु दी इशुवर तॉल महमाके में टोक दी है दसमें पात्षा नेता इथों तक कह देता है जो हम को परमे सर उचर है तेनर नरक कॉंड मह पर है मैं हो पर्मपुर्ख को दासा बचितर नाट का एस दा पूर्बा परमेलियां समादान यह हुंदा है के गुरु पूर्ण पागत हुंदा है परमेशर नाल सदा आपने अतिश्य प्रेम करके जुड़ियां हुंदा है गुरु सर्ब साथ तों पार हुंदा है ते आपने साथ सुरूप दी लखता विच ते परमपुर्ख दी साथ दी लखता विच उसनाल पेद हुंदा है गुरू पूर्ण ब्रहम ग्यानी हुन्दा है, ब्रहमनों पूर्ण रूपते जाननवाला उसे दा रूप हुन्दा है नानक ब्रहम गियानी आप परमेसर दसमें पात्षा ने आप हुगल दसी है हर हर जन्दु एक है बेब बिचार कशना ही जलते उपजत रंग जेयो जल ही बिखै समा ही बचतर नाटक फिर फुरमाया है जो जल में जाले आए खटाना त्यो जोती संग जोत समाना सोखमनी साहिब ऐस दृष्टांत नू वार्त के देख लो गंगा नदी है जाद गंगा सागर विच अपड़ दी है सागर विच मिलके सागर हो जान दी है तेमें दासदेहन के पागत ग्यानी जो शुद जोती सुरूप है पूर्ण ब्राह्म विच अपेद है परमातम देव विच प्रापत हो जाने करके होनो नदी समान वक्राते हदां वाला नहीं ओहो बेहाद विच रड़या बेहाद है इस करके उस दी महमा वाहिगुरू दी महमा है ओहो सागर विच प्रापत सागर है सो सागर्दे गोनते सागर्दी महमा उसदी है गुरू ता अंदा ही गुरू जोती तू है ते देह विच आके भी उसदों अविच्छड हुंदा है उसदा की कहना है जीव अविच्छड होके भी पागती प्रेम करदा अनपव विच वसदा वाहि गुरू विचा पेद है अज कम ब्रह्म ग्यानी जां हरी जन समझो, तां उपर ले दसं पात्षा दे वाकवन सार, ओहो हर हर जन दोई एक है, जे ऐसी उननु हरी जन भी ना समझ गे, तां फेर सादा उनना पर प्रोसा, ते गुरु मनना की अर्थ रखदा है, उनना दा आपनु दास जानते हो रैसे पदा नाल जाद करना नमरता है, तां होंदे होई नताना दा नमूना है, निरोकत, दाता जीय का, जीय दान देन वाला, आतम जीवन दा दाता, शार दा पाव है स्वाह, पार जात दा पाव है स्वर्गां विच मन्या एक ब्रेश, जिवें दा कल्प ब्रेश है, ओथे पां आनक कथा भी है पार जातदार्त है सुमुंदर तो उपजिया एह सुमुंदर मथन वेले निकले आ ते इंदर स्वर्ग विच ले गया सी क्रिशन जी इंदर लोक गए ता सत्या पामा उन्ना दी इस्तरी ने कहा के द्वार का ले चलो इंदर दी वहुटी सची देना नहीं सी चौंदी एस पर इंदर ते क्रिशन जी दा जुद होया आंत क्रिशन जी जिते ते पार जात ले आए आम तोरते पार जात हार शंगार दे बूटे नू कह लेंदे हन तीर्थ तो मुराद मनो कामना तीर्थ है जो मांदियां मुरादां पूरन करे प्राकथन ओहो विशा जेंक्विच नामदी मुक्ती दाता शक्ती दा वर्णन है। सिरी राग महला पंजवा, सांत जन हो सुन पाई हो, शूटन साचै नाई, हे सांत जनो, हे पाई हो, पाव प्यारियो सुनो। साव परकार दे बंदनातों शुटकारा सचे नामनाल प्रावत होंदा है। गुर के चर्ण सरेवने तीर्थ हर का नाव। हरीदा नाम ही सच्चा आत्मिक तीर्थ है जो गुरु जीदे चर्ण सेवने करके प्राब्त हुंदा है। पाई रे साची साथगुर सेव हे पाई साथगुरु दी सेवा ही सची सेवा है क्योंके साथगुर तुठ पाई पूर्ण अलाख पेव रहाओ। साथगुर विट हो वारेया जिन दिता सच्चा नाव। मैं साथगुरु उत्ते साथ के हां जैसने ऐसा सच्चा नाम मेंनू दिता है। आन दिन साथ सलाहना सच्चे के गुण गाव। होन मैं उस दी आग्या मूजब हर देन साथ साथ सुरूप दी सलाहुत करनी है। ते उसे सच्चे दे ही गुण गावने हन। साथ खाना साथ पहनना सच्चे सच्चा नाव। होन मैं माननों पहनना भी साथ है। खाना भी साथ है। ते सच्चे दा सच्चा नाव। सदा सिम्रना है। सास गेरास ना विस्सरै सफल मूरत गुर आप। मेर होवे जो हर स्वास हर ग्रास वेच गुरु जो आप सफल मूर्त है ना पुल्ले गुर जेवड या वर ना देसाई आठ पहर तेस जाप मेर होवे के मैनू गुरु जिद्डा वड़ा कोई ना देसे हाम एठे पहर असनू जापदा रहा नदर करेता पाईये साच नाम गुन तास ओह गुरु ही अपनी मेहरदी दृष्टी करे ता गुनादा समुन्दर सचा नाम प्रावत हुंदा है गुर परमेशर एक है साब मह रहिया समाई गुरु परमेशर एकको है ओह साब विच समा रहा है जिनको पूर्ब लिखिया सेई नामत आई हाँ जिनना लई उस गुरु पर मेशर ने पहलों तो लेख शड़िया है ओही नामत आउंदे हन नानक गुरसर नागती मरेन आवे जाई हे नानक जो उस गुरु दी शर्न में चाया है ना मरदा है ना आउंदा है ना जानदा है व्याखिया पहले अंकवित दस्या नाम मुक्तीदा दाता है एह आत्म तीर्थ है एह दरगाहे सनमानत पद बख्षदा है रहावित दस्या के एह मिलदा गुरु दे तरुठने तो है हाँ नाम दा नामी जो अलाख पेव है साथगुरु दे तुरुठने ते मिलदा है अंक दोविच दस्या के साथगुरु ने सच्चा नाओ दिता होन मेरा जीवन की बन गया है के सच्चे नाम दे नामी दी सिफ्टसला करदा रहिंदा हाँ निरा मान नाल ही नहीं मेरा खाना पीना पहनना भी साच हो गया है अर्थात सच्चे दी राधना सच्चे दी सिफ्टसलाह नाल ना केवल मेरी आत्मा साथ सुरूप वेच लीण हुंदी है सगो अंतह करणा वेच, बृत्यगा वेच, इंद्रिया वेच व्यापक सात परतीत हुंदा रहिंदा है एथों ताई के तान दे पहने कपडे भी उस नाम रते सरीर दी शोह नाल सात दे प्रबाव वाले हो गई हन अंक तैन वेच फेर उसे गुरू दे शुकर गुजारी वेच परे होए बोल दे हन के ओह गुरू ना पुले ओह सफल मूर्ती है पाव जैस दे दर्शन नाल अग ओग बिनस दे हन मैं अठे पहर उसनू जपाँ अंक चार वेच शिपास्ट अखरां वेच गुरू ते परमेश्यर वेच लिव लीनता ते एक रूप हो जाने करके दोहानों एक रूप वर्णन कर दे हन ते दस दे हन के एह नाम दा प्रताप है ते नाम पूर्बले करमानाल मिलदा है एस लई गुरू की शर्ण लवो एह उपदेश है जो अपने द्वारा कीता है निरोकत शूटन तो पाव है शुटकारा संग्या है स्रेवने दा पाव है सेवने पूजने अलाख दा पाव है जो मन इंद्रियां करके लखेया ना जावे जो साधी समजतों उपर होवे अपेव दा पाव जैस दा पेदना पा सकीए विटो हो पाव उतों गौन तास दा पाव है गुणा दा समूँ जो गुणा दा समूँ है पंजमी पात्षाही दे शाब्द समाप करता करता कर दो